हेलो बच्चों, कैसे हो सब? मैं हूं निकिता और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का Doubtnut में। तो जल्दी जल्दी से क्लास में आ जाओ क्योंकि आज हम लोग vocabulary के कुछ, अपनी vocabulary को बेहतर करने के लिए और कुछ नए शब्द जो है वो सीखने वाले हैं। थोड़ा सा ट्विस्ट है आज के आ, क्लास में, क्योंकि आज की क्लास भी जो जनरली होती है, जो नॉर्मली होती है, उस तरीके से नहीं की जाएगी। कुछ अलग हम लोग आज की क्लास में सीखेंगे। तो आज है आपका Day 16 एंड I hope कि डेली के जो 5 वर्ड्स हम सीख रहे हैं वो आपको बहुत अच्छे से आपकी डे टू डे लाइफ में और आपकी इंग्लिश को इम्प्रूव करने में बहुत हद तक मेहनत और एक तरीके से हेल्प भी कर रहे होंगे। चलिए तो जल्दी से क्लास में आ जाओ एंड एक बार ये अटेंडेंस लगा दो। Hi everyone, Prachi, Jasmine, Anu, Kritika, good afternoon guys, how are you all? कैसे हो तुम सब? ओके, आई एम फाइन, मैं बहुत ही बढ़िया। आप लोग कैसे हो? बढ़िया। Hi hi hi, hello, good afternoon. हाँ, आज समथिंग डिफरेंट। वो जो जनरली हम लोग पढ़ रहे होते हैं ना, आपका वर्ड और वर्ड का मतलब एंड वो सब आज नहीं, आज थोड़ा सा अलग। आज हम लोग थोड़े से एंटोनिम्स करेंगे एंड एंटोनिम्स पढ़ने से पहले हम लोग एक गेम खेलेंगे, जिस गेम में आप लोग क्या करोगे, आप लोग मुझे बताओगे, गेस करोगे, ट्राई करोगे कि ढूंढना जो वर्ड्स मैं लेकर आई हूँ उनका एंटोनिम्स आप लोग ढूँढने की मदद करोगे कि उसका एंटोनिम क्या हो सकता है। तो हम एक डिस्कस करते हुए, एक डिस्कशन के साथ बहुत ही इंटरैक्टिव वे में हम लोग आज बहुत सारी नई नई चीज़ें सीखेंगे, ठीक है? चलिए, ओके, आपके फ्रेंड्स आपको हेल्प आउट कर देंगे बेटा, इसमें कौन सी बड़ी प्रॉब्लम है, अगर नहीं मिला तो ग्रुप मिल जाएगा, आपके फ्रेंड्स आपको हेल्प आउट कर देंगे। गाइस प्लीज़ क्लास के बाद एक बार यहाँ पे लिंक डाल देना ताकि बाकी बच्चों को हेल्प हो जाए। Okay, <clears throat> hi hi everyone, hello hello hello, good afternoon सभी को। ओके, तो होमवर्क हो रही है बेटा। ओके फाइन, होमवर्क गाइस, आप लोगों ने अपना होमवर्क किया? कल मैंने आप लोगों को बताया था कि वो जो फाइव, वेरी गुड काजल, वो जो 5 वर्ड्स मैंने आप लोगों को कल सिखाए थे, ईच वर्ड के 4 सेंटेंसेस जो हैं वो आपको बनाकर लेकर आने थे। बहुत सारे बच्चों ने होमवर्क जो है वो करके दिखाया भी, तो वेरी प्राउड ऑफ देम, ठीक है, and keep it up, great job, बहुत ही बढ़िया। इस तरीके से क्या है, इस तरीके से बेटा आप ही का फायदा है इसके अंदर। और जो बोल रहे हैं कि मैम हम भूल गए, तो बेटा नुकसान भी आप ही का है। अगर आप होमवर्क करना भूल जा रहे हो और अगर आप अच्छे से नहीं, मेहनत अपनी तरफ से नहीं कर रहे हो, तो चाहे यहाँ पर बैठ के कोई भी टीचर कितना ही जोर लगा ले, वो तब तक नहीं सक्सेसफुल होगा जब तक आप अपने एंड से हल्का सा पुश नहीं करोगे। तो you need to push yourselves, ठीक है। आपको ज़रूरत है कि आप थोड़ा सा अपने आप को हल्का सा धक्का लगाएं, बाकी अपन हम खींच लेंगे, हो जाएगा, ठीक है। तो ये होमवर्क कर लिया करो, बाकी सब समझा रहे हैं क्लास में, बढ़िया चल रहा है, आप लोगों को समझ में आ रहा है, सेशंस हेल्पफुल लग रहे हैं? हाँ बेटा मैंने देख लिया, सभी का देख लिया, आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Okay fine, I was asking के ये सेशंस जो हैं vocabulary के हेल्पफुल लग रहे हैं?
ओके ओके अंजलि, चलो बहुत ही बढ़िया, क्योंकि ये सेशन रखा ही इसलिए गया है क्योंकि आप लोगों की बहुत एक हाई डिमांड थी कि मैम हम लोगों को vocabulary में बहुत प्रॉब्लम है, एग्जाम्स में जब ऐसे वर्ड्स आते हैं तो ना ही तो हम एंटोनिम कर पाते हैं, ना ही सिनोनिम कर पाते हैं, कोई वर्ड्स के बारे में नॉलेज नहीं है, चीज़ें ढंग से नहीं समझ में आ रही होती हैं, है ना। तो ये चीज़ कैसे हो पाती है? ये चीज़ तभी हो पाती है किसी चीज़ का विलोम शब्द करना है, पर्यायवाची करना है, बेटा उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि जो शब्द है उसका अर्थ पता हो। अर्थ पता होगा तो उसका विलोम और उसका पर्यायवाची सब कर लेंगे, है ना। तो यही मैं बस आपकी कोशिश कर रही हूँ कि आप लोग, हाय लिया, कि आप लोग क्या कर सको कि आप लोगों को ये बहुत हद तक हेल्पफुल हो, not only for your exams, केवल आपके एग्जाम्स के लिए नहीं बल्कि ऐसे आपकी लाइफ के पर्सपेक्टिव से भी कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो और आपकी इंग्लिश जो है कहीं ना कहीं इंप्रूव करने में मदद हो सके। तो इसी नोट के साथ I welcome you all, fine, welcome to Doubtnut and a very good afternoon everyone. तो स्टार्ट करें फिर हम आज की क्लास। सब लोग अगर आ चुके हैं और तैयार हैं एकदम बढ़िया तरीके से पूरी एनर्जी के साथ। हाँ जी, कितने बच्चे हैं अभी क्लास में? एक बार हम लोग जो है अटेंडेंस लगा लेते हैं, स्ट्रेंथ क्लास की चेक कर लेते हैं। ओके ओके ओके, कितने बच्चे आ गए क्लास में, कितने बच्चे जुड़ चुके हैं? Hi Kavish, present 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 present. Okay, a very energetic good afternoon, good. Only 47, चार, चलो ठीक है, हम लोग बाकी का वेट नहीं करेंगे। जो लोग क्लास में लेट आ रहे हैं ये उनका लॉस है, हम लोगों का नहीं, ठीक है। तो जो जल्दी आते हैं उन लोगों के लिए हम लोग बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लास स्टार्ट करते हैं एंड हम लोग स्टार्ट करेंगे क्विजेस के साथ। जैसे कि आप लोग को पता ही है हमारा एक रिचुअल है, रिचुअल यानी कि रोजाना का एक, अ, रीति रिवाज कह सकते हो एक तरीके से, कि हम लोग क्या करते हैं, हम क्लास जो है स्टार्ट करते हैं क्विज के साथ, फिर हम कुछ नए वर्ड सीखते हैं, हाँ, एंड हम क्लास एंड करते हैं क्विजेस के साथ। फाइन, तो are you guys ready? Quiz number 1 के लिए रेडी हैं? ओके कूल, बढ़िया। तो एकदम सारी निगाहें, सब कुछ स्क्रीन पर, पूरा फोकस, अटेंशन, ठीक है। और ये है आपका quiz number 1। I hope you all, you all are ready. And पहला क्वेश्चन जो है वो ये रहा आपकी स्क्रीन पर। A messenger sent to deliver news, हम उसे क्या बोलेंगे? एक मैसेंजर जिसको न्यूज डिलीवर करने के लिए भेजा गया हो, क्या बोला जाएगा उसको? जल्दी से, 30 सेकेंड्स का टाइम है।
Next question. Sue discovered that her favorite dress, which she had hung out to dry on a clothesline, had fallen and become bedraggled in the mud. What does bedraggled mean? यहाँ पर bedraggled का मतलब क्या है? Option A smooth and colorful, option B fresh and clean, option C limp and dirty, and option D small and helpless. जल्दी से बताओ क्या होगा bedraggled का मतलब? 50 सेकेंड्स का आपको टाइम दिया गया है बेटा यहाँ पर। चलो तो जल्दी से अब हम लोग डिस्कस कर लें। ओके लिया, ठीक है। चलो तो क्वेश्चन नंबर वन का तुम लोगों ने आंसर क्या लिखा? अब मैसेंजर जिसको भेजा जाता है ताकि वो कोई खबर जो है वो आप तक पहुंचा सके, तो क्या बोलेंगे हम इसको? जल्दी बताओ, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। जॉट बोलेंगे, कुरियर बोलेंगे, कार्नेज बोलेंगे या कैलाबैश बोलेंगे? इसको हम बोलते हैं बेटा स्पेलिंग सही, स्पेलिंग करेक्ट करेंगे, C O U R I E R, courier, ठीक है, हम इसको बोलते हैं कुरियर। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर है। कितने बच्चों ने ये सही जवाब दिया? ये तो बहुत ही बेसिक है बेटा, ये सभी को पता होता है, है ना, सभी के घर पर कभी ना कभी आया भी होगा कुरियर, उन्होंने कुरियर कभी किया भी होगा। फाइन, तो कुरियर क्या है? एक मैसेंजर जो कि भेजा जाता है ताकि वो कोई न्यूज डिलीवर कर सके। One answer is wrong, which one? Question number one का कितने परसेंट बच्चों ने सही जवाब दिया है? All correct, all correct, very good Yash, Spoorthi, good. 60% बच्चों का आंसर सही है, बाकी बच्चों को नहीं पता था बेटा कि इसे कुरियर कहा जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे पता है क्या लिखा हुआ है? स्यू एक लड़की है, ठीक है, डिस्कवर्ड, उसको पता चला दैट हर फेवरेट ड्रेस की उसकी जो सबसे मनपसंद ड्रेस थी जो उसने बाहर रस्सी होती ना जिसपे आप कपड़े टांगते हो सुखाने के लिए, तो जो उसने बाहर टांगी थी ना, आप उसकी सू की जो फेवरेट ड्रेस थी जो उसने बाहर सुखाने के लिए टांगी हुई थी कपड़े सुखाने वाली रस्सी पे, वो क्या हो गई, वो नीचे गिर गई और बी ड्रैगल्ड हो गई मड में। तो यहाँ पे बी ड्रैगल्ड का मतलब क्या है? तो बेटा बी ड्रैगल्ड का मतलब है मुचड़ी हुई और गंदी हो जाना, कीचड़ से लथपथ हो जाना, ठीक है। तो क्या हो गई वो? बी ड्रैगल्ड का मतलब हो जाएगा लिम्प एंड डर्टी। तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट होगा।
क्लियर? केवल 57% बच्चों को इसका सही आंसर पता था। तो बेटा यहाँ पे एक सेंटेंस को पढ़कर भी आप पता लगा सकते हो कि आंसर क्या होगा। Bedraggled in the mud लिखा है तो मड मतलब धूल में। बी ड्रैगल्ड अगर आपको नहीं भी पता तो आप ये तो समझ सकते हो ना कि धूल में जाकर वो स्मूथ और कलरफुल तो और रंग तो बिखर के निखर के उसके आएंगे नहीं, फ्रेश और क्लीन भी नहीं होगी धूल में पड़ने के बाद कोई चीज़, और बेसहारा और स्मॉल भी नहीं होगी। बेटा लिम्प और डर्टी लिखा है तो धूल में पड़ने के बाद कोई भी चीज़ गंदी ही होती है। तो यहाँ पर तो थोड़ी सी कॉमन सेंस का भी इस्तेमाल करना था और 57% बच्चों ने केवल यहाँ पर सही जवाब दिया है, बाकी बच्चों का यहाँ पे आंसर जो है वो गलत था। ठीक है, तो गाइस थोड़ा सा अटेंटिव, फाइन। चलिए तो अब इसी के साथ, इसी जोश के साथ अब हम लोग स्टार्ट करते हैं और आ जाते हैं vocabulary पे। तो आज vocabulary तो सीखेंगे, लेकिन फीचरिंग एंटोनिम्स, आज हम लोग vocabulary जो सीखेंगे वो एंटोनिम्स के साथ मिक्स करते हुए एक अच्छे से ब्लेंड के साथ सीखेंगे। ठीक है, तैयार हो तुम लोग? अब यहाँ पे कुछ रूल्स हैं आज की क्लास के, वो रूल्स मैं पहले से बता दूं तुम लोगों को। तो क्लास के रूल्स क्या होने वाले हैं? क्लास के रूल्स ये हैं कि कुछ वर्ड्स आपके सामने जो हैं वो आएंगे, ठीक है, वो वर्ड्स का मैं मतलब और सब कुछ आपको समझा दूंगी। आप लोगों को बताना है कि उसका एंटोनिम जो है यानी कि विलोम शब्द जो है वो क्या होगा। ठीक है, तो इस तरीके से डिस्कस करते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। चलिए, तो are you guys ready? Ready guys? Cool, start करूं मैं? जल्दी बताओ। ठीक है, चलिए, तो सब लोग रेडी हैं, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला शब्द है क्रूएल। क्रूएल का मतलब क्या होता है? क्रूएल का मतलब निर्दयी। बोलते ना कि यार ये कितनी क्रूएल इंसान है, कितनी निर्दयी है, इसको तो दया ही नहीं आती, देखना कैसे जुल्म करे जा रहे लोगों पर। तो क्रूएल का मतलब क्या होता है? निर्दयी। विलफुली कॉजिंग पेन यानी कि जानबूझकर, विलफुली मतलब आप अपनी इच्छा से जानबूझकर किसी को कष्ट पहुंचा रहे हो, किसी को दुख दे रहे हो और आपको उनकी बिल्कुल भी टेंशन नहीं है, आप उनकी बिल्कुल भी परवाह नहीं कर रहे हो। ठीक है, वो क्या हो जाता है, उसे हम क्रूएल बोलते हैं। कई बार एक एग्जाम्पल के तरीके से अगर बोला जाए तो कई बार क्या होता है कि आपने देखा होगा कि, अ, जो एनिमल्स के ऊपर, एनिमल्स के ऊपर क्या किया जाता है, जब उनको मारा जाए, उनके साथ गंदा व्यवहार किया जाए, उनको पीटा जाए, पत्थर फेंकना है ना, थ्रोइंग स्टोन्स एट डॉग्स और एनिमल्स, ये क्या है, इसको हम बोलते हैं this is cruelty, this is very cruel, you should not do it. ये बहुत ही क्रूएल एक्ट होता है, आपको ये नहीं करना चाहिए। यानी कि निर्दयी, वो बेचारे बोल नहीं सकते, कुछ कर नहीं सकते, आप उनको पत्थर से मार रहे हो, है ना, उनको दर्द हो रहा है पर आपको उस चीज़ की क्या है, आप उनको दर्द पहुंचा रहे हो, उनको परेशानी दे रहे हो, उन्हें दिक्कत दे रहे हो, पर आपको बिल्कुल दया नहीं आ रही है, निर्दयी, तो इसको हम बोलते हैं क्रूएल। अब बेटा इसका, वेरी गुड काजल, इसका सिनोनिम होता है अनकाइंड, इसका एंटोनिम क्या होगा जल्दी से बताओ।
Okay, Kavish is saying कि इसका एंटोनिम होगा kind. Okay, Rishu is also saying कि मैम इसका एंटोनिम होगा काइंड। ठीक है, Satyendra what do you think बेटा, क्या होगा इसका एंटोनिम? कोई और शब्द? सब लोग एक ही शब्द पे अटक जाओगे क्या कि काइंड है तो मैम हम काइंड ही बोलेंगे? और भी बहुत सारे वर्ड्स होते हैं। ट्राई टू बी क्रिएटिव, थोड़ा सा दिमाग पे जोर लगाओ और कोई एक नया वर्ड लेकर आओ। बहुत सारे वर्ड्स हैं हमारी इंग्लिश में जो कि क्या करते हैं, जो कि क्रूअल के एक तरीके से ऑपोजिट हो सकते हैं। Okay Deepak, well tried, polite बोल रहे हैं वो। मैं बताऊं मेरी बारी। ओके, क्रूअल का जो है बेटा दूसरा जो एंटोनिम हो सकता है वो हो सकता है मर्सीफुल। मर्सीफुल मतलब कि कृपालु, दयालु, जिसको दया आ जाए। ठीक है, क्रूअल यानी कि निर्दयी, भाई दया ही नहीं आ रही है सामने वाले को, तुम दुख पहुंचाए जा रहे हो, उसे दर्द में रख रहे हो, बेचारे को दर्द हो रहा है, तुम्हें बिल्कुल फर्क नहीं पड़ रहा है, तो तुम क्रूअल हो। लेकिन मर्सीफुल यानी कि कृपालु, भाई तुम ना लोगों को पूरे ही देखो बेटा, इसका तुम लोगों ने बोला काइंड, काइंड भी ठीक है शिवम एंड एवरीबडी जिसने काइंड बोला आपका आंसर ठीक था। मर्सीफुल का भी पता है मतलब क्या होता है, ट्रीटिंग पीपल विद काइंडनेस की एंड फॉरगिवनेस, की आप लोगों के साथ बर्ताव कैसा कर रहे हो, पूरे ही दया भावना के साथ, प्रेम के साथ, स्नेह के साथ, ऐसा बर्ताव करना होता है मर्सीफुल। ठीक है, कि आपका बिहेवियर कैसा है, बड़ा ही कृपालु भाव है आपका। ठीक है, तो क्रूअल का जो एक ऑपोजिट वर्ड हो सकता है वो मर्सीफुल भी हो सकता है। तो किसी ने सोचा नहीं था मर्सीफुल, बट हाँ आप लोग बहुत आसपास थे। बहुत से बच्चों ने, लक्ष्मी ने, ऋषु ने, काव्या, सुप्रिया, बहुत सारे बच्चों ने बोला काइंड। तो काइंड यहाँ पर हमारा एक की वर्ड है जो कि इस्तेमाल यहाँ हो रहा है। बट हाँ मर्सीफुल फिर आप हम कह सकते हैं कि एक नया शब्द आपको पता चला जिसको हम क्रूअल का ऑपोजिट भी बोल सकते हैं। आपको समझ में आया? ठीक है, तो क्रूअल मतलब निर्दयी, फाइन, और मर्सीफुल यानी कि कृपालु। अब देखो, अब हम कैसा कर सकते हैं, दयालु कह सकते हो बेटा, जिसको दया आ जाए, है ना, मर्सी। अब हम कई बार एक पता है ऐसे बोलते हैं कि please have mercy on me. Mercy का मतलब अरे प्लीज मुझ पर दया खाओ, मुझे द, मेरे पे थोड़ी सी दया खाओ, मुझे माफ कर दो। तो मर्सी मांगना, जज वगैरह के सामने जब खड़े हों, है ना, जब न्यायाधीश के सामने खड़े हो और न्याय होने वाला है, जब भी आपने ज, आपने कोर्ट में सुना होगा, न्यायालय में सुना होगा आपने, ऐसे वर्ड्स जो हैं वो क्या होते हैं, ऐसे ऐसे वर्ड्स जो हैं वो क्या होते हैं, वो ऐसे वर्ड्स जो है यूज होते हैं कि my lord please have mercy on me, है ना। तो वो जो मर्सी का जो वर्ड है, वो मर्सी का जो वर्ड है वो क्या है, इसका मतलब यही है कि मेरे पे प्लीज थोड़ी दया खाओ। ठीक है, तो मर्सी का ये मतलब, और मर्सीफुल यानी कि दयावान। ठीक है, तो एक कोई व्यक्ति जो कैसा है, जो निर्दयी है, तो वहीं पे उसका अपोजिट कि वो दयावान है। आ गया समझ में? अभिराज क्रूएल का मीनिंग फिर से बताने को बोला था आपने, अब आप क्लियर हो? आया समझ में आपको?
निर्दयी, वो व्यक्ति जो दूसरों को जानबूझकर ठेस पहुंचाता है, दर्द पहुंचाता है, उनके लिए दिक्कत लेकर आता है, उनके लिए दिक्कत पैदा करता है और उसके मन में दूसरों के लिए बिल्कुल भी दया भावना नहीं होती, उसको हम क्रूएल बोलते हैं। बहुत से लोगों को आपने देखा होगा बेजुबान जानवरों के ऊपर अत्याचार कर रहे होते हैं, वो क्या होते हैं, उन्हें हम क्रूएल बोलते हैं कि भाई दया ही नहीं आ रही है, देखना बेचारों के ऊपर अत्याचार पे अत्याचार किया जा रहा है। ठीक है, कूल गाइस, अब हम सेंटेंसेस बनाकर देखें इसके बारे में। चलिए अब हम थोड़े से सेंटेंसेस ट्राई करते हैं, ठीक है। तो चलो देखो, he was given a very cruel punishment, यानी कि उस व्यक्ति को एक बहुत ही निर्दयी सजा दी गई थी, यानी कि बहुत ही कठोर भी आप कह सकते हो, बहुत ही कठोर सजा दी गई थी, मतलब उस पर दया नहीं खाई गई, बिल्कुल भी दया नहीं करी उस पर और उसको एक ऐसी सजा दे दी जो बहुत ही निर्दयी थी। ठीक है, एक तो आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो, Rohan is cruel because he is through the stone on through. बेटा ये वाला थ्रू जो है, इस थ्रू का मतलब पता है क्या होता है? इस थ्रू का मतलब होता है जरिए, थ्रो होता है, T H R O W, throw का मतलब होता है फेंकना। ठीक है, आदित्य में भी आपकी जो है इंटरनेट कनेक्शन में प्रॉब्लम होगा, इस वजह से आपका जो क्लास है वो रुक रुक कर चल रहा है। Very good Jasmine, the cruel man lashed the horse with his whip, यानी कि एक क्रूअल इंसान ने, निर्दयी इंसान ने घोड़े को बहुत जोर से पीटा अपनी एक छड़ी से। तो दिस इज क्रूअल बिहेवियर, ये एक बहुत ही कैसा बर्ताव है, बड़ा ही निर्दयी बर्ताव है किसी के साथ। ठीक है, चलिए तो ये वेरी गुड गाइज, आपने बहुत अच्छे बनाए। अब देखो दूसरा जो है मर्सीफुल का हम एक अगर सेंटेंस बनाना चाहें, he died a quick and merciful death, यानी कि वो व्यक्ति कैसी मौत मरा, एक बहुत ही तुरंत आने वाली और बहुत ही आराम से, है ना, दयावान तरीके से। एक होता है ना तड़प तड़प के किसी को मौत आती है कि भाई बहुत परेशानी हो रही है, बहुत कष्ट में है, बहुत दर्द में है, लेकिन अगर हम बोले कि he died a merciful death, यानी कि बड़े ही आ, आप कह सकते हो बड़ी ही प्यार से और बिना दर्द के, बिना दुख के, बड़ी ही शांत मौत जो है वो मर गए। फाइन, तो एक सेंटेंस ऐसे भी बन सकता है, God is always mercy, God is very, हाँ जी बहुत ही बढ़िया बेटा, Maharani Lakshmibai was very merciful, okay, God is merciful to those, very good, to those who helps others, very good, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, he is a very merciful man, very good. चलो तो इस तरीके से क्या है, मर्सीफुल का मतलब कृपालु, दयावान व्यक्ति, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, अब रेडी हो नेक्स्ट वर्ड के लिए, बहुत सोच समझ के और ना अपना दिमाग थोड़ा सा ब्रॉड करो, थोड़ा सा खोलो, आए अलग अलग नए नए शब्दों को लेकर आओ, सोचो कि इस शब्द का क्या अलग अलग जो है विलोम शब्द हो सकता है। चलो Next word is cry. Cry जो है, मुझे पता है तुम लोग ना क्राई का एक ही ऑपोजिट ढूंढोगे, पर वो ऑपोजिट नहीं है, थोड़ा सा अलग ढूँढने की कोशिश करना। और मैं एक हिंट दूँ तुम लोगों को, एक छोटा सा हिंट देने की मैं कोशिश कर रही हूँ, ठीक है, क्या पता बहुत से बच्चे पकड़ लें, बहुत से बच्चे नहीं पकड़ पाए। क्राई का जो ऑपोजिट वर्ड है वो मैंने आपको कल की क्लास में बताया था। अब सोचो क्या होगा। क्राई का मतलब आप लोग सब जानते हो, क्राई का मतलब होता है रोना। To shed tears often noisily, यानी कि शेड यानी कि आँसू, टेसुएं बहाना। टीयर्स क्या होते हैं? टीयर्स का मतलब है आँसू और शेड का मतलब बहाना। तो टू शेड टीयर्स यानी कि आँसू बहाना, कैसे? अधिकतर थोड़ी आवाज करते हुए, थोड़ी आवाज के साथ। क्या करना? आँसू बहाना। ऐसे बिलक बिलक के रोते हैं ना, आ, आ, करके जो ऐसे आँसू बह रहे होते हैं, ठीक है, तो उसका मतलब क्या होता है? रोना, आवाज के साथ रोना, ठीक है। इसका बताओ आप लोगों को क्या लगता है कि एंटोनिम या विलोम या ऑपोजिट क्या होगा? ओके, लाफ, मुझे पता था। वैसे एक बात बोलूं कि हम लोगों को ना बचपन से क्या है, हम लोगों को बचपन से सिखाया गया कि sad, happy, cry, happy, laugh, है ना, रोना तो हंसना, हम लोगों को यही सिखाया गया। बट बेटा थोड़ा सा ब्रॉड थिंकिंग, मैंने क्या कहा कि अपनी जो इंग्लिश की क्लास है वो एक ऐसी क्लास है जहाँ पर ना आपको आउट ऑफ द बॉक्स कुछ सोचना है, यानी कि वो जो डब्बे के अंदर सीमित कर दी गई है ना हमारी सोच, उससे हटकर कुछ अलग हटके सोचो और सोचो क्या हो सकता है इसका। वेरी गुड, यहाँ पर एक बच्ची है जो बहुत ही अच्छे से आंसर कर रही है, उसने बोला कि क्राई का मतलब वाइन भी हो सकता है। वेरी गुड बेटा Anu, very good. Whining, whining का मतलब भी तो यही है कि बस रोते रहना और शिकायत करते रहना, कल मैंने सिखाया था। लेकिन बेटा ये तो सिनोनिम हो गया, मैं आपसे पूछ रही हूँ एंटोनिम। एंटोनिम का मतलब क्या होगा? वेरी गुड, एंटोनिम यहाँ पर इसका होगा विस्पर। क्या होगा? विस्पर। कल मैंने बताया ना विस्पर का मतलब टू स्पीक सॉफ्टली। अब बेटा देखो यहाँ पर क्राई का मतलब कि आप अधिकतर आप जो रो रहे हो, लाफ जो बोला वो ठीक था, मैं ये नहीं कह रही कि लाफ किसी का गलत था, लाफ इसका होता है एंटोनिम, ये तो पर अपन बचपन से सीखते आ रहे हैं, इसमें तो कुछ इनोवेटिव, कुछ अलग, कुछ हटके हुआ ही नहीं। हटके सोचो, देखो क्या है क्राई का मतलब कि आप अधिकतर, आप अगर रो रहे हो तो जो भी कर रहे हो बेटा उसमें आवाज तो आती है, रोने की आवाज तो आती है, है ना, तो वहाँ पर रोने की आवाज आती है क्राई। और देखो लिखा है ना ऑफन, ऑफन यानी कि आम तौर पर, अधिकतर, नॉइजिली, थोड़ी सी आवाज के साथ, थोड़े से शोर के साथ जब हम रो रहे होते हैं, आँसू बहते हैं, उसे हम क्राई बोलते हैं। विस्पर इसका ऑपोजिट है, क्योंकि विस्पर का मतलब है फुसफुसाना, टू स्पीक सॉफ्टली, या बहुत हल्के से दबी आवाज में, ठीक है। अब आप रो या जो भी करो, बट वो क्या है, दबी आवाज में। तो ये क्या हो गया? ओके अंजलि, वेरी गुड। तो यहाँ पर आपका जो ऑपोजिट है वो हो गया क्राई का विस्पर, ठीक है।
चलिए तो अब हम क्या करते हैं, अब हम इसके एक बार सेंटेंसेस देख लेते हैं। My baby brother cries all the time, मेरा छोटा भाई हमेशा रोता रहता है। Little children are always crying. Okay, babies are always crying. Weeping, weeping का मतलब भी यही होता है क्राई, यानी कि ऐसे रोते रहना, आंसू बहाना, ठीक है। तो ये सब तो सिनोनिम्स हो गए, बट हम तो बात कर रहे हैं यहाँ पर एंटोनिम्स की। चलो, तो क्या my baby brother cries all the time, यानी कि मेरा छोटा भाई हमेशा रोता रहता है। ये तो आपने क्या, यहाँ पर आपने क्राई शब्द को इस्तेमाल कर लिया किस प्रकार से, यहाँ पे एक सेंटेंस में। अब whisper, her whisper was almost too quiet for him to hear. उस लड़की की जो फुसफुसाहट थी वो लगभग इतनी हल्के से थी कि वो सुन ही नहीं पाया। फुसफुसाहट तो होती ही हल्के से, आप किसी के कान में कोई सीक्रेट बात करो तो फुसफुसा के बातें करते हो ना, कान में एक दूसरे की चुगलियां चल रही होती हैं जब किसी की, तो यही तो होता है, फुसफुसा के बात कर रहे होते हो। बट यहाँ पर एक सेंटेंस ऐसे बन सकते हैं कि हर विस्पर, यानी कि उसकी फुसफुसाहट इतनी धीमी आवाज में थी कि उसको मुश्किल से ही सुनाई दी, ठीक है। तो एक आपका क्या है, I hear all your whispering. Okay, ये भी एक बहुत ही वानी, वेरी गुड बेटा, ये भी आपका एक अच्छा सेंटेंस है कि मुझे आज तुम्हारी सारी फुसफुसाहट सुनाई दे रही है, ठीक है, very good Aman. Her mother cuddled her until she stopped crying, बहुत ही बढ़िया, यानी कि उसकी माँ ने उसको तब तक स्नेह किया जब तक उसने रोना बंद नहीं कर दिया, ठीक है। व्हाट इज एंटोनिम, कृतिका पूछ रही हैं बेटा, एंटोनिम यानी कि ऑपोजिट वर्ड्स, विपरीत शब्द, विलोम शब्द, ठीक है। चलिए, तो अभी हमने किसका वर्ड सीखा, अभी हमने सबसे पहले सीखा कि कौन सा वाला वर्ड सीखा है हमने सबसे पहले। सबसे पहले हम लोगों ने सीखा कि ये आपका क्रूअल का मतलब होता है कि निर्दयी, उसका ऑपोजिट होता है मर्सीफुल यानी कि दयालु या कृपालु। वैसे ही क्राई का जो है अर्थ होता है रोना और विस्पर का है फुसफुसाना, जोर से रोना और धीमी आवाज में बात करना। तो ये क्या हो गया, ये होता है आपका क्राई का ऑपोजिट। अब इसी के साथ डॉन, डॉन का मतलब क्या होता है, अब इसे पता है पढ़ते कैसे हैं, डावन मत पढ़ना, मैंने बहुत बच्चों को सुना है वो डावन पढ़ते हैं क्योंकि यहाँ पे डब्ल्यू की साउंड है, डब्ल्यू वर्ड जो है वो यहाँ पर आ रहा है। बट बेटा इसको ऐसे बोलते हैं ना डॉन, डॉन, डी ओ एन वाला डॉन है ना, अंडरवर्ल्ड डॉन, इसको वैसा ही डॉन पढ़ना, ये सेम साउंड है, उसको भी डॉन बोलते हैं, इसको भी डॉन बोलते हैं। और डॉन का मतलब पता है क्या होता है, सुबह की भोर, भोर का समय, यानी कि जब सूर्य उदय तो नहीं हुआ होता लेकिन आसमान में रोशनी छा जाती है। सूर्य उदय नहीं हुआ होता है, जब सूर्य उदय हो रहा होता है तब आप उसको सनराइज बोलते हो, है ना, और जब सूर्य उदय हो जाता है तो वो मॉर्निंग हो जाता है। लेकिन बेटा सूर्य उदय होने से पहले, यानी कि आपका जो सूर्य है वो उगे उससे पहले एक, एक।
एक अलग सी एक जो रोशनी है वो पूरे आसमान में छा जाती है ना, जिसको हम क्या बोलते हैं, हम भोर बोलते हैं। तो देखो इंग्लिश में the first appearance of light in the sky, पहली झलक रोशनी की आसमान में बिफोर सनराइज, सूर्य उदय से पहले। बहुत ही बढ़िया। वो जो पाँच बजे का समय होता है जब सूर्य उदय होने वाला होता है, लेकिन रात भी नहीं रही है, सूर्य उदय भी नहीं हुआ है, वो बीच का समय है कि अभी ना हल्की हल्की रोशनी हो गई है, है ना, वो होता है डॉन, तो उसको हम डॉन बोलते हैं। एंड वेरी गुड एवरीवन, इसका जो है बेटा इवनिंग नहीं होगा, इसका जो ऑपोजिट है वो होता है डस्क, यानी कि सूर्यास्त होने वाला है, सूर्यास्त भी नहीं हुआ है, है ना, क्या है, सॉरी सूर्यास्त हो चुका है लेकिन रात भी नहीं आई है, तो वो सांझ का जो समय है उसको हम डस्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? हम डस्क बोलते हैं। The period from sunset till night time. अब कई बार क्या होता है, शाम को पाँच छह बजे के टाइम देखो क्या होता है कि आपको ना आसमान में सूरज भी नजर नहीं आ रहा होगा। क्यों? क्योंकि सूर्यास्त हो चुका है, सूरज तो ढल चुका है, लेकिन फिर भी रात भी नहीं हुई है, है ना, हल्की हल्की रोशनी है, वो डस्क का टाइम है, सांझ का समय है। अब वो भी धीरे धीरे जब रोशनी चली जाएगी और काली रात आ जाएगी तो आप उसे क्या बोलोगे, नाइट बोल दोगे। ठीक है, तो नाइट नहीं हुई है लेकिन सूर्यास्त हो चुका है, वो रोशनी जो है वो आपकी डस्क है। और वैसे ही जब सूर्य आ, सूर्य उदय नहीं हुआ है पर जो रात है वो भी चली गई है, हल्की हल्की रोशनी है, वो डॉन हो जाता है। ठीक है, आया समझ में? क्लियर गाइस? किसी को कोई प्रॉब्लम समझ में आ रहा है? Very good. He went to have a walk in the park at dusk. वो गया आम, क्या करने, वो गया टहलने के लिए पार्क में, कब, किस समय, सांझ के समय। ठीक है। He got up early and it was, अरे वाह, जिया ने तो फोटो भी भेज दिया, बट बेटा देखो उसमें सूर्यास्त हो रहा है। ये टाइम तब का है जब सूरज ना आपको दिखेगा भी नहीं, क्योंकि सूर्यास्त हो नहीं रहा है, हो चुका है और रात भी नहीं आई है। एक ऐसा समय है कि रोशनी है बस, सूरज नहीं दिख रहा, पर रात भी नहीं हुई। और क्या है, सुबह का समय जब क्या है आपका सूर्य उदय भी नहीं हुआ है, लेकिन आप एक हल्की सी जो है दिन, दिन निकलना शुरू हो चुका है, मतलब एक हल्की सी रोशनी छा चुकी है, वो हो जाता है आपका डॉन, यानी कि भोर का समय। वेरी गुड। चलो एक सेंटेंस देखते हैं हम। By dawn she was awake again, ready to get started, यानी कि भोर के समय तक वो दोबारा उठ चुकी थी और दिन में अपना काम करने के लिए एकदम तैयार हो चुकी थी। ठीक है, बाय डॉन यानी कि भोर के समय तक she was awake, वो उठ चुकी थी दोबारा से, तैयार किस चीज के लिए, अपना दिन जो है टू गेट स्टार्टेड, भाई अपने काम को शुरू करने के लिए एकदम तैयार थी।
ठीक है, अब इसी का देखो डस्क का क्या हम बोलेंगे, इट वॉज नियर डस्क, यानी कि लगभग सांझ का समय हो चुका था। With the sky growing dark in the distance, और जो दूर कहीं जो है ना, आ, क्या था, दूर कहीं आसमान धीरे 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 अंधेरे में, अंधेरा जो है वो बढ़ता जा रहा था। तो लगभग सांझ का समय आ चुका था। इस तरीके से हम दो सेंटेंसेस बना सकते हैं डॉन और डस्क का इस्तेमाल करते हुए। चलो, the sun had set and dusk settled over the ocean. Very good. क्या था, सूर्यास्त हो चुका था और सांझ का समय पूरे समुद्र के ऊपर छा चुका था, यानी कि सूर्यास्त हो चुका है, रात भी नहीं हुई है, लेकिन एक हल्का हल्का जो है रोशनी रह गई है, अंधेरा धीरे धीरे आ रहा है, वो डस्क हो गया, सांझ। क्लियर? अच्छा ये बताओ किसको समझ में नहीं आया? मुझे बीच में कमेंट दिखे बच्चों के कि मैम मुझे समझ नहीं आया। क्या समझ नहीं आया बेटा? नीलम क्या हुआ, क्या समझ नहीं आया? वेरी गुड। कूल है कि नहीं है, अनकूल या कूल, ये बता दो मुझे। डस्क के बारे में फिर से बता दूं, देखो डस्क का समय बहुत ध्यान से सुनो, ये ना टाइम है। तुम लोग मॉर्निंग जानते हो, मॉर्निंग क्या है, जब सूर्य, सूर्य, सूरज उग चुका है, आपको मस्त चमचमाता सूरज जो है वो दिख रहा है, वो मॉर्निंग है। दोपहर जब 12 बज जाते हैं, 12 बजे के समय जो है वो दोपहर हो जाती है। सांझ का समय जब धीरे धीरे सूरज ढल रहा होता है, वो शाम हो रही होती है, ठीक है। अब क्या है बेटा, और रात का समय तब होता है जब एकदम अंधेरा हो, ये तो आप लोग जानते हो, अच्छे से पता है, जानते हो इस बारे में। रात कब होती है, जब एकदम से अंधेरा जो होता है रात को 8 9 10 11 12, रात के 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे, ये सब क्या है, रात है। पर बेटा बीच का एक समय है, उन बीच के समय की मैं बात कर रही हूँ कि सुबह 5 बजे का समय, अगर कोई उठता है सुबह जल्दी 5 बजे एक्सरसाइज करने या पढ़ने, उनको पता होगा सूरज ना उगता भी नहीं है, लेकिन क्या है, सूरज उगा भी नहीं होता है, लेकिन क्या होता है, हल्की हल्की रोशनी हर जगह फैल जाती है। सुबह सुबह देखना, सूर्योदय हुआ भी नहीं है पर हल्की हल्की रोशनी जो है ना, चिड़िया चहचहाना चालू कर चुकी है, रोशनी हो गई है। आप बाहर जाके देखो, वो जो टाइम होता है ना कि सूरज भी नहीं उगा है लेकिन अब रात भी नहीं बची, हल्की हल्की एक रोशनी है, वो डॉन का समय होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, हिंदी में भोर बोलते हैं, ठीक है। अब उसके बाद धीरे धीरे जब सूरज उगेगा तो आप बोलोगे सन इज राइजिंग, और अब सुबह हो चुकी है, अब मॉर्निंग है, ठीक है। अब शाम का एक समय होता है जब सूरज तो ढल गया, सूरज तो ढल गया। आप लोग शाम को समय में, अगर शाम के समय में कुछ बच्चे खेलने जाते होंगे तो उन्हें पता होगा सूरज ढल चुका होता है, पर क्या है बेटा, सूरज तो ढल गया है पर रात जो है वो पूरे तरीके से अभी आई नहीं है, अभी हल्की हल्की रोशनी आसमान में फिर भी बची है, तो वो सांझ का समय जो है उसको हम डस्क बोलते हैं, ठीक है। आ गया समझ में? ये दो टाइम है जो क्या है डस्क। ये लगभग मेरे को लगता है आजकल जो है गर्मियां चल रही हैं तो शाम को 7 बजे का माहौल कुछ ऐसा होता है कि सूरज भी ढल जाता है पर रात भी नहीं आई होती है, हल्की हल्की रोशनी रहती है, धीरे धीरे रात जो है वो बढ़नी चालू होती है, अंधेरा आना चालू होता है, वो डस्क होता है, ठीक है। अब आया समझ में सबको?
तो ये जो अब आसानी से इसका अपोजिट भी समझ गए और कुछ नए शब्द सीखने को मिले हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हो डेली लाइफ में। चलो तो अब इसी के साथ तीन वर्ड्स हमने सीख लिए हैं और तीनों वर्ड्स के साथ साथ हम लोगों ने उनके एंटोनिम्स भी सीखे हैं। सबसे पहला था क्रूएल और मर्सीफुल, ठीक है, उसके बाद हमने देखा क्राई और विस्पर, अभी हमने देखा डॉन और डस्क। चौथा जो है वो है अबंडेंस। अबंडेंस का मतलब क्या होता है? अबंडेंस यानी कि अधिक मात्रा में, भरमार किसी चीज की, a very large quantity of something, किसी चीज की अधिक मात्रा जब होती है उसे हम अबंडेंस बोलते हैं। आया समझ में? I have abundance of books are filled with abundance of knowledge, या फिर um, क्या बोल सकते हैं? अरे वाह, चलो बहुत ही बढ़िया, ठीक है। प्रियांशी बेटा क्या हुआ? ऐसे तो बेटा देखो मैंने तो बहुत ही तीन चार पांच बार समझा दिया है, अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है कृतिका एंड प्रियांशी को तो I think कि क्लास में ध्यान नहीं है फिर तो, क्योंकि बाकी सारे बच्चों को समझ में आया है। ठीक है, चलो बहुत ही बढ़िया काजल, स्कैंटी नहीं, ओके फाइन, ओके स्कारसिटी भी हो सकता है, बहुत ही बढ़िया। बट अच्छा एक बार ध्यान से सुनो, अबंडेंस का मतलब है a very large quantity of something, यानी कि किसी चीज की बहुत अधिक मात्रा होना, भरमार होना। ठीक है, क्या होना? किसी चीज की बहुत ही अधिक मात्रा होना, भरमार होना, उसको हम अबंडेंस बोलते हैं। आपको क्या लगता है इसका ऑपोजिट वर्ड क्या होगा? ओके ओके, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। Scarcity, little, scanty, okay fine, empty, ठीक है, मैं समझ रही हूँ आप लोग कहाँ जाना चाह रहे हो, फाइन, बहुत ही बढ़िया। फ्यू, ओके ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो बेटा एक चीज और देखो, abundance, he has abundance of, क्या बोल सकते हैं हम, हम लोग बोल सकते हैं water is present in, okay very good, fine, ठीक है। अब देखो इसका जो आपका क्या है, इसका जो एंटोनिम जाएगा वो होगा लैक। ठीक है बेटा, क्या होगा? Lack, the state of being without और not having enough of something, यानी कि किसी चीज की कमी। अगर किसी चीज की भरमार है तो किसी चीज की कमी है, lack, he lacks, she had abundance of books, okay fine, she had abundance of book, ठीक है, पहली बात तो वहां पे अ नहीं आएगा, बट फाइन, ओके फाइन, ठीक है ठीक है ठीक है। Abundance of, abundance of toffees, ठीक है, अबंडेंस ऑफ वाटर, ठीक है, और एब्सेंस, बहुत ही बढ़िया, एब्सेंस भी हो सकता है। Abundance of food, abundance of blessings, चलो बहुत ही बढ़िया, ठीक है बेटा। लेक नहीं, एल ए के ही नहीं, लैक, एल ए सी के। देखो abundance, a very large quantity of something, जब आपके पास किसी चीज की बहुत अधिक मात्रा हो तो आप बोल सकते हो आई हैव अबंडेंस ऑफ जो भी चीज आपके पास है, ठीक है। भरमार, किसी चीज की भरमार। लैक का मतलब किसी चीज की कमी। देखो कैसे, स्टेट ऑफ बीइंग विदाउट, यानी कि जब आप किसी चीज के बिना हो या फिर आपके पास कोई चीज इतनी अधिक मात्रा में नहीं है तो आप क्या बोलते हो, तो आप बोलते हो लैक, ठीक है। I lack knowledge, lack of knowledge, यानी कि लैक ऑफ नॉलेज मतलब कि ज्ञान की कमी होना या ज्ञान नहीं होना, ठीक है। तो किसी चीज की कमी हो या फिर कोई चीज अगर आपके पास है ही नहीं तो आप उसे लैक बोल सकते हो। L A C K, I have lack of time for study, किसी के पास पढ़ने का टाइम ही नहीं है, ठीक है। I have abundance of time, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या है भाई, वक्त की भरमार है, बहुत टाइम है हमारे पास। तो इस तरीके से आप ये जो है ये आपके दोनों जो हो जाते हैं एंटोनिम्स हो जाते हैं एक दूसरे के। अब देखो, at the feast there was food and drink in abundance, दावत में खाना और पीने की जो चीजें थी वो बहुत ही अधिक मात्रा में थी, यानी कि खाने पीने चीजों की भरमार थी, खाने पीने की चीजों की भरमार थी दावत में, ठीक है। अब वहीं पर अगर हम बात करें, she has been suffering from lack of sleep, यानी कि वो लड़की जिसकी बात हो रही है वो किस वजह, किस चीज से गुजर रही है, वो गुजर रही है किसी चीज की कमी से, किस चीज की कमी से, नींद की कमी से, यानी कि उसे ढंग से नींद नहीं आ रही है, उसे नींद की कमी हो रही है, ठीक है। तो she is suffering from lack of sleep. That girl fainted due to lack of water in her body. Very good, किसने लिखा ये सेंटेंस, बहुत ही बढ़िया। उस लड़की को चक्कर आ गए क्योंकि उसके शरीर में क्या थी, पानी की कमी थी। बहुत ही बढ़िया। लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, कई बार होता है ना हमारे अंदर कॉन्फिडेंस की कमी होती है, है ना, lack of confidence. You should eat abundance of vegetable, okay चलो बहुत ही बढ़िया। आगे समझ में, चार वर्ड्स हो गए हमारे और हमने साथ में उनके एंटोनिम सीख लिए। अब हम आ जाते हैं पांचवें वर्ड पे, एंसेस्टर्स। एंसेस्टर्स यानी कि क्या होता है, एंसेस्टर्स का मतलब होता है पूर्वज। A person related to you who lived a long time ago, हमसे संबंधित कोई व्यक्ति जो हमसे बहुत पहले रह रहे थे, हमारे पूर्वज, ठीक है, तो हम उनको एंसेस्टर्स बोलते हैं। अब इसका जो है बेटा एंटोनिम या विलोम शब्द या विपरीत शब्द क्या होता है, ठीक है। इस चीज का समझना। यंग, ओके यंग, ठीक है, मैं समझ रही हूँ आप लोग कहाँ जाना चाह रहे हो, मॉडर्न बोलना चाह रहे हो। बेटा एंसेस्टर्स जो है ना, एंसेस्टर्स का मतलब आपके पूर्वज, ठीक है, दादा के दादा, परदादा, परदादा के भी परदादा, वो क्या है, वो आपके एंसेस्टर्स हैं। आपसे बहुत पहले के समय में वो लोग जी रहे थे, है ना, और क्या है, वो आपके पूर्वज हैं। आया समझ में, वो आपके पूर्वज हैं। तो ये क्या हो गया, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं एंसेस्टर्स। बहुत ही बढ़िया वानी। अब क्या है, आप क्या हो उनके, आप उनके वंशज हो, तो इनका ऑपोजिट जो है वो होता है डिसेंडेंट्स, यानी कि वंशज। अब आप लोग जो आज रह रहे हो यहाँ पर, है ना, आप किसी से रिलेटेड हो, वो लोग बहुत पहले जी रहे थे, वो नहीं बचे, लेकिन उनके क्या आज जिंदा हैं, उनके वंशज, हम लोग जिंदा हैं। A thing that comes from something that existed at an earlier time, यानी कि वंशज। पूर्वज और वंशज में क्या है, पूर्वज वो जो आज से बहुत पहले जिंदा थे और एंसेस्टर्स उनका ऑपोजिट। अब आप ना पूर्वज यानी कि आप उन लोगों की बात कर रहे हो जो आज से बहुत पहले जिंदा थे, आपसे पहले, और उनके, उनके नजरिए से बात करी जाए तो बेटा वो लोग से रिलेटेड वो व्यक्ति जो आज के समय में जिंदा है, यानी कि अगर आपके परदादा की बात करी जाए तो आपके लिए आपके परदादा क्या हैं, पूर्वज हैं आपके, क्योंकि आपसे बहुत पहले के समय में वो जिंदा थे। लेकिन अगर उनके लिए बात की जाए तो आप उनके क्या हो, आप उनके वंशज हो, क्योंकि वो बहुत पहले जिंदा थे, लेकिन आज के समय में उनका कौन आगे, आगे क्या है, उनका, उनका वंश आगे बढ़ रहा है और आज उनके वंशज जिंदा है, तो वो डिसेंडेंट्स हो जाते हैं। आया समझ में ये चीज तुम्हें? ठीक है, क्लियर है वंशज और पूर्वज के बीच में। बहुत ही बढ़िया लिया, वेरी गुड। आया बेटा समझ में? लविश, गुड, कूल, कूल है कि नहीं है वंशज और, अ, ये चीज आपको समझ में आई? Ancestors, my ancestors were very intelligent, okay ठीक है। अब हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। Her ancestors were great leaders, उसके जो पूर्वज थे वो बहुत ही महान क्या थे, लीडर्स थे, बहुत ही महान लीडर्स थे, ठीक है। अब देखो अगर बात की जाए तो अगर डिसेंडेंट्स की बात की जाए तो अब कैसे, her his mother was a descendant of a famous personality, उसकी जो मम्मी थी वो किसकी वंशज थी, एक कोई पहले के ज़माने में बहुत ही कोई महान पर्सनालिटी रही होगी, है ना, तो वो उनकी वंशज थी। आया समझ में, वो उनकी वंशज थी, यानी कि बहुत पहले के ज़माने में जो कोई बहुत ही महान व्यक्ति रहा होगा, मा-, आइंस्टाइन मान लेते हैं भाई हम, है ना, एल्बर्ट आइंस्टाइन के वंशज रहे होंगे भाई वो, ठीक है। उसकी मम्मी जो है हो सकता है एल्बर्ट आइंस्टाइन की वंशज रही हो, कि बहुत पहले के ज़माने में क्या थे, एल्बर्ट आइंस्टाइन रहे थे, उनकी पीढ़ी चलती आई और आज जो उस व्यक्ति की जो मम्मी है वो एल्बर्ट आइंस्टाइन की वंशज है, यानी कि एक बहुत ही फेमस पर्सनालिटी के वो वंशज हैं, ठीक है।
आया समझ में? एंसेस्टर्स यानी कि पूर्वज, जो हमसे, अगर हमारी नज़र से देखा जाए तो हमसे पहले रहने वाले व्यक्ति हमारे पूर्वज, और उन वहाँ से देखा जाए तो वहाँ की नज़र से क्या हो जाएगा, जो हम आज जी रहे हैं ना, हम आज उनके क्या हैं, हम आज उनके वंशज हैं। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। Ancestors, our ancestors lived a very good life. ठीक है, एंसेस्टर्स वर फ्रीडम फाइटर्स। बहुत ही बढ़िया। चलो ठीक है बेटा, कूल, सबको समझ में आया? तो आज हमने कौन से नए फाइव वर्ड सीखे हैं, जल्दी से बताओ मुझे। आज हमने जो नए फाइव वर्ड सीखे वो थे, सबसे पहले क्राई का ऑपोजिट होता है विस्पर, ठीक है, क्रूअल का ऑपोजिट होता है मर्सीफुल, अबंडेंस का ऑपोजिट होता है लैक, हमने सीखा एंसेस्टर्स का ऑपोजिट होता है डिसेंडेंट, और हमारा फिफ्थ वर्ड क्या था? और हमारा फिफ्थ वर्ड था डॉन का ऑपोजिट होता है डस्क। आया समझ में? चलिए तो जल्दी से मुझे बताओ कि कितने बच्चों को समझ में आया आज और कितने बच्चों को समझ में नहीं आया। आपके सामने एक पोल आएगा, पोल में येस और नो करके आप लोग जवाब दे सकते हो। मुझे हर एक बच्चे का डेटा जो है वो मिल जाएगा कि इस बच्चे को क्लास में समझ में आया, इस बच्चे को क्लास में समझ में नहीं आया। ठीक है, जल्दी से ये चीज़ कर लो, फिर हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्विज खेलेंगे। आया समझ में? कूल रहा कि अनकूल रहा? 83% बच्चे बोल रहे हैं कि समझ में आया, and I am feeling very bad for those rest of the students जो लोग ये बोल रहे हैं कि हमें समझ में नहीं आया। I am so sorry but बेटा क्या दिक्कत आई, समझ में क्यों नहीं आया? ये 83 का score is not good at all. 83 तो कुछ भी नहीं है। अपनी क्लास जो है कम से कम 97 से नीचे तो होना ही नहीं चाहिए स्कोर। मेरा पूरा पूरा मोटिव है कि मैं जब क्लास में पूछूँ कि बच्चों को समझ में नहीं, तो 97 तो एकदम कॉन्फिडेंस के साथ बोले कि हाँ मैम हमें समझ में आया। ऐसे कैसे हो सकता है हमें समझ में ना आए। चलो तो क्विज खेलें, फिर थोड़ी सी बातें करेंगे आपस में। ठीक है, अभी हमारे पास थोड़ा सा टाइम तो है, तो जल्दी से क्विज खेल लेते हैं। तैयार हो आप लोग सब क्विज के लिए? तैयार हैं? क्विज लेकर आऊं? चलो प्राची बोल रही मैम हम बहुत बढ़िया तरीके से तैयार हैं। ठीक है, तो quiz number two and I hope you all are ready. तो ये रहा क्विज का पहला क्वेश्चन, और सिनोनिम फॉर नेसेसरी। नेसेसरी के लिए एक पर्यायवाची बताओ क्या होगा? Option A common, option B required, option C boring, option D useless. चलो ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, थर्टी सेकेंड्स का टाइम दिया है मैंने आपको, क्योंकि ये तो बहुत ईजी है, जल्दी जल्दी से हो जाना चाहिए। एंड I hope hundred percent का जो है आंसर सही जाएगा इस बार। चलो बताओ क्या करा इसका answer? Very good very good very good very good. कितने परसेंट बच्चों का आंसर सही था? Let's see.
बाप रे बेटा, ओनली 38%। यार मैं क्या करूं आप लोगों का, आप लोगों को ये नहीं पता है नेसेसरी का ची-, अ, नेसेसरी की सिनोनिम क्या होता है, नेसेसरी क्या होता है। नेसेसरी का मतलब होता है ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, है ना, इट इज़ नेसेसरी, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तो बेटा रिक्वायर्ड का मतलब भी क्या होता है, वही तो होता है ज़रूरी। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। केवल 38% बच्चों का सही जवाब है। आप लोग क्लास में अटेंटिव नहीं हो बिल्कुल भी, या फिर मैं कल से क्या करूं। अच्छा अब हम लोग का थोड़ा सा बातचीत का टाइम आया, आप मुझे ये बताओ, बहुत हाई लेवल की इंग्लिश के वर्ड्स हम सीख रहे हैं, मैं और लो लेवल पर लेकर आऊं? Happy, sad, cry, laugh, smile, इन सब शब्दों पे आ जाएं हम लोग, नीचे के लेवल पर आए, बता दो एक बारी मुझे। ठीक है मैं अभी बता देती हूँ अबंडेंस पर एक सेंटेंस, पर मुझे बता दो। चलो एक काम करते हैं, मैं ना आपके सामने अभी थोड़ी सी दो, अ, पाँच सेकंड में आपके सामने एक पोल आएगा, मुझे बताओ कि मैं लेवल जो है इंग्लिश के वर्ड्स का, vocabulary का, वो नीचे लेकर जाऊं, हाँ या ना। अगर आप हाँ करते हो तो मैं लेवल नीचे ले आऊंगी, ना करते हो तो लेवल को नीचे नहीं लाएंगे। अब आप मुझे बता दो एक बार, पोल अब आपके सामने आ चुका होगा, लेवल को नीचे लेकर आए या नहीं, यस और नो। समझ में आ रहा है जो मैं अभी करवा रही हूँ, ये लेवल ठीक है या नहीं है? ये वाला पोल आने वाला है, बता देना। अगर आप लोगों का आता है नो तो फिर मैं लेवल नीचे ले आऊंगी, अगर आप लोगों को अभी का पढ़ाया समझ में नहीं आ रहा है तो बताओ। समझ में आ रहा है? 61% बोल रहे हैं कि मैम समझ में आ रहा है ये वाला लेवल, और बाकी के जो 38% बोल रहे हैं वो बोल रहे हैं कि मैम ये वाला लेवल समझ में नहीं आ रहा है। तो बेटा अगर आप लोग इतने इतने इजी इजी क्विज में भी 38%, अगर केवल 38% बच्चे सही जवाब देंगे तो फिर बताओ मैं क्या समझूं कि क्लास में शायद किसी को कुछ समझ में ही नहीं आ रहा होगा, क्योंकि अगर बच्चों को नेसेसरी का मतलब ही नहीं मालूम है और अगर वो इतना इजी क्विज नहीं कर पा रहे हैं, केवल 38% बच्चे अगर इसका क्विज का आंसर दे पा रहे हैं, इसका मतलब तो फिर आप लोगों को क्लास में मैं इतने थोड़े हैवी वर्ड्स लेकर आ रही हूँ ये तो समझ में ही नहीं आ रहे होंगे। मुझे लगा कि हम लोगों का मतलब हम लोग साथ में जो पढ़ रहे हैं तो मुझे लगा कि हमारा लेवल थोड़ा ऐसा होगा कि हम लोग अबंडेंस, डॉन, डस्क, विस्पर ऐसे शब्दों को समझ पा रहे होंगे, बट अगर आप नेसेसरी जैसे शब्दों का ही एक पर्यायवाची नहीं बता पा रहे हो, और वो भी देखो, वो भी देखो बेटा ऑप्शंस में कैसी कैसी मैंने चीज़ें दी थी, तो यहाँ पर क्या है ऑप्शंस में ऐसी चीज़ें देने के बाद भी अगर आप इतनी इजीली आंसर नहीं कर पा रहे हो फिर तो दिक्कत की बात है। चलो एक काम करो प्लीज़ आप लोग ना घर पर बैठकर, अगर आपको समझ में आ रहा है, आप लोगों ने मेरे को एकदम ही क्या कर दिया, एकदम ही आप लोगों ने मुझे निराश कर दिया आज की क्लास में बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। I am मतलब लाइक सो अपसेट कि आप लोगों को मेरे को लग रहा है कि ढंग से समझ में नहीं आ रहा है। कल से मैं कोशिश करूंगी कि थोड़ा सा लेवल को डाउन कर देते हैं, ठीक है, कि शायद आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा, क्योंकि नेसेसरी का मैंने पर्यायवाची पूछा, हो सकता है बहुत से बच्चों ने यूजलेस लिखा, पर बेटा यूजलेस तो एंटोनिम होता है। अगर कोई चीज़ नेसेसरी है मतलब ज़रूरी है, तो यूजलेस यानी कि चीज़ बेकार है, तो वो तो उसका विलोम शब्द हो जाता है। सही आंसर तो रिक्वायर्ड होगा। नेसेसरी यानी कि ज़रूरी, रिक्वायर्ड यानी कि हाँ ये भी ज़रूरी है ना। तो ये चीज़ तो बहुत ईजी होती है, पर चलो कल से हम थोड़ा सा कोशिश करते हैं। कल की क्लास में मैं कुछ ऐसे शब्द लेकर आती हूँ और कुछ ऐसा क्विज में लेकर आती हूँ जो थोड़ा सा नीचे का लेवल का होगा। फिर मैं आप लोगों की क्या करती हूँ, फिर मैं आप लोगों का टेस्ट करते हैं कि आप लोगों को अगर कल अगर तुम लोग सारे सवाल जही, अ, सारे सवालों के जवाब सही दे पाते हो, तब जो है तब मैं मेरे को समझ में आ जाएगा कि हाँ लेवल जो है अब ठीक है। कल के जवाब भी अगर गलत दोगे तो फिर तो बेटा मतलब मैं आपको फर्स्ट क्लास के एप्पल, मैंगो, बनाना ये वाले वर्ड्स तो नहीं सिखा सकती, क्योंकि ये तो आपको पता है। हम लोग को थोड़ा तो अपना लेवल अप करना पड़ेगा, तभी तो बेहतर इंग्लिश कर पाएंगे, क्योंकि एप्पल बनाना तो सब जानते हैं, है ना। तो इस वजह से तो थोड़ा सा क्या करना है, थोड़ा सा अपनी तरफ से ना घर पर बैठ के पढ़ाई करनी है, वरना ऐसे नहीं हो पाएगा। इतना ज़्यादा अगर आप लोग ऐसे डिसअपॉइंट कर दोगे तो कैसे चलेगा, है कि नहीं। थोड़ा सा सीरियसली लो क्लास में, अपनी तरफ से करो पढ़ाई। कल के क्विज में चलो ठीक है, अगर आप कल के क्विज में हम लोग क्या करते हैं, टेस्ट रखते हैं कल के क्विज में कि आप लोग क्या करोगे कि आप लोग अगर कल का क्विज जो है मेरा 90% से ऊपर सबके आंसर आते हैं कल के क्विज में, तो हम लोग जो लेवल है उसको नहीं नीचे लेकर आएंगे, हम इसी लेवल को बरकरार रखेंगे, ठीक है। तो अब तुम लोगों को अगर चाहिए कि कल का लेवल, कल से क्लास का लेवल नीचे ना गिरे, तो बेटा आपको क्या करना है, कल के क्विज में चार क्वेश्चंस कल के क्विज में मैं लेकर आऊंगी, कल के क्विज में आप सब लोग मुझे 90% ला के दिखाओगे। हर एक क्वेश्चन का आंसर जो है 90% बच्चों का सही जाना चाहिए। तो हम लोग फिर इसी तरीके से बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। इतना प्रॉमिस कर रहे हो तो कल मुझे मेहनत करके दिखा दो, कल आपका पता चल जाएगा कि कौन कितना अच्छे से कर रहा है और क्या करना है आगे क्लास में। चलो अब आज की क्लास अगर तुम लोगों को कहीं से भी थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी और आप लोगों को लगा कि यार मुझे हाँ ठीक है, मुझे कुछ तो सीखने को मिल रहा है, मेरा मतलब थोड़ा तो इंग्लिश जो है इंप्रूव हो रही है, तो 5 स्टार रेटिंग में से 5 दे देना। और अगर आपको लगा कि यार बहुत ही घटिया था, मतलब मैम ने कुछ पढ़ाया ही नहीं, बेकार एकदम थर्ड क्लास, तो 1 स्टार रेटिंग। ये आप लोगों के ऊपर है। आप लोग यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे दिमाग वाले बच्चे बैठे हो, समझदार हो, जज कर सकते हो कि क्लास हेल्पफुल लगी कि नहीं लगी, ठीक है। तो अगर हेल्पफुल लगी तो 5 स्टार रेट करना मत भूलना। बाकी हम लोग कल मिलेंगे और बहुत अच्छे से सीखेंगे। और भूलना मत, कल के क्विज का जो आप लोगों का टारगेट है वो 90 प्लस है, 90 प्लस लेकर आओगे तो ये लेवल बरकरार रहेगा, ठीक है। चलें तो चलते हैं, तब तक के लिए bye bye and thank you so much and take care guys.